नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स। साधु साधु। तो आज के दिन में हम दो सुत्ता के बारे में हम थोड़ा जो उसका पाठ हम करेंगे। वो दोनों जो है मज्झिमा निकाय के सुत्ता है और ये दोनों सुत्ता के अंदर जो है आपको जीवन के अंदर आप किस तरह से जीना है। हाँ, माइक नहीं चालू है, शायद वो ओपन करना पड़ेगा, पता नहीं मुझे। तो जीवन में किस तरह आपको ये जो हमने प्रैक्टिस आपको बताया है, आपने जो सीखा है, उसको प्रैक्टिकल किस तरह से आपको जीवन में उतारना है, इसके बारे में है। तो पहले जो है मज्झिमा निकाय का 131 131 का सुत्ता है, उसको Bhaddekaratta सुत्ता बोलते हैं। तो दो हिसाब से इसको ट्रांसलेट किया जाता है। एक है एक जो है उत्तम रात, या इसको ऐसा भी कह सकते हैं एक उत्तम दिन। सो एक उत्तम दिन आप किस तरह से बिता सकते हैं उसके बारे में Buddha ने आपको सलाह दी है। ऐसा मैंने सुना है, एक समय Buddha अनाथ पिंडिका के मठ जेतवन के उपवन में सावती के पास ठहरे हुए थे। वहाँ Buddha ने भिक्षुओं को संबोधित किया। भिक्षु भदंत कहे, उन भिक्षुओं ने भगवान को उत्तर दिया, मैं आपको एक उत्तम रात के पाठ और विश्लेषण सिखाऊंगा, ध्यान से सुने, मैं बोलूँगा। तो ये क्या बोलता है, एक उत्तम रात या एक उत्तम दिन आप किस तरह से बिता सकते हैं, उसका क्या बेसिक ये है। अच्छा बनते कहे, उन भिक्षुओं ने भगवान को उत्तर दिया। अतीत की ओर मत भागो। अतीत की ओर मत भागो का मतलब है अतीत में जो भी हुआ है उसके बारे में आपको सोचना नहीं है। उसके बारे में समझो अतीत में ये मेरे साथ अच्छा हुआ था, ये मेरे साथ में बुरा हुआ था, इस तरह का माहौल था या इस तरह का सिचुएशन था, उस तरह का आपको सारा जो चीज़ है अतीत के लिए आपको पीछे आपको भागना नहीं है। भविष्य की आशा मत करो। मीन्स आप कल क्या होगा, फिर अगर मैं यहाँ पे जाऊँगा तो ये होगा, ये होगा तो मैं वो करूँगा, उस तरह से आपको भविष्य के बारे में भी आपको आशा नहीं करनी चाहिए। जो बीत गया वह पीछे छूट गया है और भविष्य नहीं आया है। सो आप ये चीज़ जो है भविष्य के बारे में आप कह सकते हैं कि वो नहीं आया है अभी तक, और जो भी आप अतीत के बारे में सही क्या कह सकते हैं वो छूट गया है। तो अभी जो है आपको भविष्य के बारे में जो भी हुआ है उसके अंदर आपको कोई भी कंट्रोल नहीं है, उसके अंदर आपको कोई कुछ कर नहीं सकते, और अतीत के बारे में आप कुछ कर नहीं सकते क्योंकि अतीत आपके हाथ में नहीं है, भविष्य आपके हाथ में नहीं है। तो ये दोनों चीज़ें आपके हाथ में नहीं हैं। और वर्तमान में होने वाली हर घटना को स्पष्ट रूप से देखना चाहिए। सो आपको क्या करना चाहिए कि अभी जब आपके पास सिर्फ वर्तमान है, वर्तमान में सब कुछ सही दृष्टि से देखना चाहिए। तो आपको क्या बताया गया है कि आपका सचेतन माइंडफुलनेस आपका रहना चाहिए कि जो भी हो रहा है किस तरह से हमारा मन का जो अटेंशन है या जो मन का ध्यान है एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है और किस तरह से हमें वो ध्यान वापस लाना है। तो आपको वर्तमान में जो भी हो रहा है वो स्पष्ट हिसाब से आपको देखना चाहिए। यह जानकर इस उपदेश का पालन करो। अडिग अचल मीन्स अडिग रहना है, अचल रहना है आपको। ये आपको हर समय आपका जो मन है, आपके जो मन क्या कर रहा है उसके ऊपर आपका रहेगा। तो जिस तरह हमने कहा है कि आप वर्किंग Meditation करते हैं, तो आप कोई भी काम करते हैं तो वो आपका ऑब्जेक्ट ऑफ Meditation हो जाता है, वो ध्येय हो जाता है और आपका क्या रहता है, सही प्रयास रहता है। आपका मन, आप देखते हैं कि ये आपका जो कार्य कर रहा है उसके ऊपर नहीं है, आप उसे जाने देते हैं, रिलैक्स करते हैं, स्माइल करते हैं, वापस आते हैं और ये आप पूरे दिन को करते रहते हैं। आज का दिन बड़ी लगान से काम करना है, कौन जाने कल मौत का समय आ सकती है। सो Buddha कहते हैं कि जो आज ही हमारे पास है तो आज का दिन हमें काम करना है, अभी कल का हमें पता नहीं है कि कल कभी भी आपको कुछ भी हो सकता है, क्योंकि कोई भी चीज़ें जो है परमानेंट नहीं रहती है। सो अनिच्छा है, तो अनिच्छा के हिसाब से क्या है कि आप आज के दिन ही काम कर सकते हैं, कल के लिए छोड़ नहीं सकते, क्योंकि कल क्या होगा आपको पता नहीं है। क्योंकि मृत्यु और उसके पराक्रमी योद्धा से टकराना का कोई फ़ायदा नहीं है। मीन्स ऐसा एक कहते हैं कि अगर आप मृत्यु अगर आती है तो उससे आप आर्ग्यू नहीं कर सकते, उससे आप बहस नहीं कर सकते, क्योंकि अगर जब आपकी मृत्यु आती है तब आपको जाना ही है। तो आपका जो ये है, जो कार्य है, वो आपको हर दिन करते रहना चाहिए, क्योंकि हर दिन का ही आपके पास अभी का ही समय है आपके पास रहता है। आपके पास अतीत भी नहीं है, भविष्य भी नहीं है। तो अगर जो आप वर्तमान में जो करते हैं वही आपका भविष्य होता है। अगर आपने अतीत में आपने शील तोड़ा है तो आपका मन जो है अभी विचलित होगा, मगर अभी आप शील रखेंगे तो आपका मन अतीत में क्या होगा कि आपका शांत रहेगा, क्योंकि आपका जो कार्य आप करते हैं उसी के हिसाब से आपको फल मिलता है।
शांत मुनि ने समझाया कि जो लोग इस तरह से रात दिन उत्साह से ध्यान करते हैं उनके साथ वास्तव में एक उत्तम रात या दिन बीतती है। तो इस तरह आप करते रहेंगे तो उसका जो परिणाम है कि आपको एक उत्तम दिन का आपको अनुभव करने को मिलेगा। तो इस तरह से ये जो हमारा कभी भी आपका ये रहता है, हमारा जो आपको आदेश रहता है कि आपका जो हर दिन का जो ये चीज़ है, कार्य है, वो आपको हर दिन करते रहना चाहिए। और अगर आपने अपना वो उस तरह से किया आपने कार्य, तो आपका जो मन है वो अपने आप ही डेवलप होते रहेगा। जैसे हमने ऐसा एग्जाम्पल भी दिया था कि मुर्गी का एग्जाम्पल दिया था, अगर मुर्गी अगर अंडे पे बैठती है रोज़ तो फिर उसके चूज़े निकलेंगे ही हैं, अंडे फूटेंगे और उसके अंदर चूज़े निकलेंगे। अगर आप रोज़ वो रंधा इस्तेमाल करते हैं तो आपका हाथ का निशान वो रंधे पे आ ही जाएगा। फिर एक और एग्जाम्पल देते हैं Buddha कि अगर समझो नदी के पास में एक बोट है, वो बोट एक क्या बोलते हैं, रोप से बंधी हुई है, रस्सी से बंधी हुई है। और क्या होता है, रोज़ उसके ऊपर पानी लगता है, धूप लगती है, और कुछ दिनों के बाद में, कुछ महीनों के बाद में, कुछ समय के बाद में वो जो रस्सी है वो टूट जाती है। तो वो रस्सी का जो टूटना है किस तरह होता है, क्योंकि वो बार बार उसको पानी लगता है, बार बार उसको धूप लगता है, और उस कारण से वो रस्सी टूट जाती है। इस हिसाब से आपके बंधन भी अभी बहुत आपको लगेंगे बहुत ही स्ट्रांग है आपके बंधन, आपके जो आदत है आपको लगेगा बहुत स्ट्रांग है, मगर जैसे जैसे रोज़ आप ये कार्य करते जाएंगे वो ये होते जाएगा, वीक होते जाएगा। मगर आप ये नहीं कह सकते इतना आज इतना वीक हुआ, कल इतना वीक हुआ और परसों इतना वीक होगा। वो ओवर the time आपको पता चलेगा कि आपका वीक हो गया है और टूट गया है। तो उस तरह से हम 10 आपको बंधनों के बारे में बताते हैं, तो वो सारे बंधन भी आपको धीरे धीरे तोड़ेंगे। उस तरह से जैसे वो बंधन टूटते हैं आप वो आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। फिर दूसरा जो Buddha बताते हैं कि दूसरा एक सुत्ता है मज्झिमा निकाय 21, सिमिली ऑफ the saw, आरे की जो है उपमा। तो ये आरी की उपमा है, वो भी आपको किस तरह से आपको जीवन के अंदर रहना है, कौन सा एटीट्यूड से रहना है आपका जीवन के अंदर। तो पहला तो Bhaddekaratta सुत्ता में क्या बताया गया कि आपको हर दिन वर्तमान में ही जीना है, आपको भविष्य के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको अतीत के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना है, वर्तमान में रहना है। फिर ये है कि वर्तमान में जब जीते हुए किस तरह से हमारा मन रहना चाहिए। तो एक वो कहानी कहते हैं कि एक वेदिका करके एक औरत थी, वो वेदिका जो औरत थी उसका ऐसा बहुत ऐसा नाम था कि वो बहुत ही शांत रहती है और बहुत ही अच्छी तरह से व्यवहार करती है। तो क्या हुआ, उसका एक ये थी जिसके साथ काम करती थी उसके घर पे, वो हाँ, दासी, हाँ। तो दासी उसने सोचा कि अभी इसका हमें टेस्ट लेना चाहिए इसका। तो वो क्या करती थी, धीरे धीरे लेट लेट उठने लगी, और जैसे ही वो लेट उठती थी तब वो गुस्सा पहले हुई, फिर दूसरी बार अगर वो लेट होती तब वो एकदम और क्रूरता से उससे पेश आया। फिर कुछ दिनों के बाद में उसको फिर मारने लगी। तो फिर वो सबको बोला कि ये जो आपके जो आप सब लोग समझते हैं कि एकदम शांत है, वो शांत नहीं है। तो उसके बारे में ये अभी कहते हैं, Buddha क्या कहते हैं उसका मैंने यहाँ पे इस तरह लिखा है। फिर कुछ समय बाद गृहिणी वेदिका को यह बदनामी मिली। गृहिणी वेदिका उग्र, क्रोधी और बिल्कुल ही शांत नहीं है, क्योंकि वो फिर अपना जो सही रूप था वो वापस उसने दिखाया। उसी तरह एक उसी तरह एक भिखारी मिठाई में सबसे मीठा, सबसे साम स्वाद वाला, सबसे शांत स्वाद स्वभाव का हो सकता है, जब तक कि उन्हें किसी भी प्रकार अप्रिय आलोचन का सामना ना करना पड़े। लेकिन जब उन्हें असहनीय आलोचन का सामना करना पड़ता है तो आपको पता चल जाएगा कि यह वे वास्तव में मधुर, सम स्वभाव और शांत है। मीन्स वो अगर उसको जो जब भी कोई व्यक्ति रहता है या जो भी आदमी रहता है या जो भी ये रहता है, औरत रहती है, तब तक वो शांत रह सकती है जब तक उसको कोई कुछ कहता नहीं है। जब उसे कुछ कहता है, कुछ होता है उसके साथ में, तब वो अपना सही स्वभाव वो वापस बाहर आ जाता है। तो Buddha उसे कहते हैं कि वो जो चीज़ है वो सही नहीं है, क्योंकि आपका जो सही स्वभाव है आपको ही ये डिटरमाइन करना है। क्योंकि आपको यहाँ पे एक दिया गया मेत्ता का भावना, तो किस तरह से आपका मन किस तरह रहना चाहिए वो आपके हाथ में रहना चाहिए। क्यों आप हाथ में रह सकता है? क्योंकि आप सही प्रयास कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, उसे जाने दे सकते हैं, जो भी आपका मन में आया उसको रिलैक्स करके स्माइल करके वापस आ सकते हैं। तो अगर कोई आपको कुछ बोलता है, आपके मन में कुछ आता है क्रोध, तो क्रोध को जाने देना है। तो और आपको जो भी आप कर रहे हैं और जो भी जिस तरह से बात करें तो उसके बारे में भी एडवाइस करते हैं। तो ये दूसरा एक कुछ एडवाइस है।
भिक्षु ये 5 तरीके है जिससे द्वारा आपकी आलोचना कर सकते हैं। तो ये ऐसे 5 तरीके हैं जिस तरह से आपको कोई बात कर सकता है। जो आपसे जब आपसे कोई बात करता है तो ये 5 तरीके हैं जिस तरह से आपको बात कर सकता है। उनका शब्द समय पर या गलत समय पर हो सकता है। मीन्स जो समय राइट टाइम आप हम बोलते हैं। आप कोई समझो आपको कोई बात बताना चाहे तो सबके सामने अगर कोई आपको ये बताता है कि नहीं तुम्हारा ये शर्ट में दाग है तो आपको बुरा लगेगा। या फिर आपको बता सकता है अलग निकाल के बता सकता है कि आप जब किसी के साथ नहीं कि देखो तुम्हारे जो शर्ट के अंदर एक दाग लगा है, तो समय से आपको कोई बोल सकता है या समय गलत समय पे बोल सकता है। सच या झूठ, तो आपको सच बोल सकता है या कोई आपको जैसे बात कर रहा है आपको झूठ बोल सकता है। आपने कुछ अच्छा ही किया हो तो भी आपको कोई बुरा बोल सकता है। कोमल या कठोर, मीन्स आपको जो बात करेगा आपके बारे में कोई टीका करेगा तो वो कोमलता से बात कर सकता है, या फिर आपको कठोर आपका तरह के बात कर सकता है। तो दोनों तरीके से वो बात कर सकता है। लाभकारी या हानिकारक, सो आपको लाभकारी मीन्स आपको फ़ायदा हो ऐसा बात कर सकता है या आपको नुकसान हो ऐसा बात कर सकता है। प्यार के दिल से मीन्स मेत्ता से या गुप्त घृणा से बात कर सकता है। तो वो आपसे है ना मेत्ता से बात करेगा या फिर आपको घृणा से बात करेगा। सो वो दोनों चीज़ से आपको वो संबोधित कर सकता है। जब दूसरे आपकी आलोचना करते हैं तो वे इनमें से किसी भी तरीके के शब्द हो सकते हैं। सो इसमें से कोई भी तरीके के शब्द इस्तेमाल करके आपसे बात किया जा सकता है या आलोचना की जाती है। यदि ऐसा होता है तो आपको इस तरह आप अपने आप को प्रशिक्षित करना चाहिए। हमारा मन अप्रभावित रहेगा। तो पहले आपको क्या बोलना है कि अगर कोई भी कुछ भी बोले हमारे मन को कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। पहले आपको अपने आप को ऐसा ट्रेन करना है, प्रशिक्षित करना है, ट्रेन करना है। शिक्षा पद इस तरह से क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है धीरे धीरे आप सीखते हैं और जैसे धीरे धीरे सीखते हैं आपको डेवलप होता है। तो उसी हिसाब से आपको कहते हैं, क्योंकि एक ही दिन में ही आप बोल देंगे कल से आपको कोई प्रभावित नहीं होना है, कोई बोलेगा तो ऐसा हो नहीं सकता। मगर आपको धीरे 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 वो आप करेंगे तो ही आप बढ़ेंगे। यहाँ पे जो पहले दिन कुछ लोग 20 मिनट बैठते थे, फिर आपको 9वें दिन 2 घंटे बैठे। तो धीरे धीरे उनका वो हो गया है, टाइम बढ़ गया है। तो लोगों को पता भी नहीं चला कि उनका टाइम बढ़ गया है, क्योंकि धीरे धीरे वो अभ्यास करते रहना चाहिए। तो जो भी चीज़ है, Buddha का जो कहना है वो इसी तरह है कि आपको जो है वो प्रशिक्षित अपने आप को करना चाहिए। आप जो ट्रेनिंग में हर टाइम ट्रेनिंग में रहते हैं, जब तक आप अरहंत नहीं होते तब तक आपको ट्रेनिंग में माना जाता है। हम कोई भी बुरा शब्द नहीं बोलेंगे, और आपको पहले क्या है, आपको प्रभावित नहीं होना है और आपको सामने से कोई बुरा शब्द नहीं बोलना है उसे। हम करुणा, करुणा मीन्स कंपैशन, करुणा से भरे रहेंगे। तो पूरी तरह से वो करुणा से आपको भरे रहना चाहिए। प्रेम या मेत्ता के हृदय और घृणा के बिना, मीन्स अपने मन के अंदर पूरी तरह से आपको घृणा निकाल देनी है और मेत्ता का दिल रखना है। हम उस व्यक्ति के प्रति मेत्ता फैलाने का ध्यान करेंगे, जो हम सिखा रहे हैं मेत्ता का ध्यान। तो हम पहले क्या करेंगे, उस व्यक्ति को मेत्ता भेजेंगे जो हमसे बात कर रहा है, तो अच्छा भी बात कर रहा है या बुरा भी बात कर रहा है, तो दोनों तरीके से जो आपको बात कर रहा है वो उसको आप क्या सामने वाले व्यक्ति को मेत्ता भेजेंगे। और उनके आधार के रूप में हम दुनिया में हर किसी के लिए मेत्ता से भरे दिल को फैलाने का ध्यान करेंगे। तो आप क्या करेंगे, पहले उससे स्टार्ट करेंगे, फिर सारा दिशाओं में, सब दिशाओं में सबको मेत्ता फैलाएंगे। तो जब आप किसी से बात करते कभी मिलते हैं तो पहले जो व्यक्ति से जब बात कर रहे हैं वो उससे आप मेत्ता भेजेंगे और फिर सारे सबको मेत्ता भेजेंगे। तो ये जो कार्य है वो कार्य आपको करते रहना चाहिए हर समय। तो अगर आप ट्रैवलिंग भी कर रहे हैं तो आप मेत्ता भेज सकते हैं सबको, जो आजू बाजू है तब सबको भेज सकते हैं। विशाल असीमित शत्रुता और दुर्भावना से मुक्त, मीन्स विशाल और असीमित क्या है कि जो आपका जो मेत्ता का भावना है उसको लिमिट नहीं करना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि ये सिर्फ जेतवन को हम मेत्ता भेजेंगे। आपका मेत्ता जहाँ तक जाता है आपको जाने देना है। तो उससे सारे जो भी प्राणी है वो अपना शक्ति से कहीं पे भी जा सकता है, वो पूरे ब्रह्मांड के छोर पे भी जा सकता है। तो उसके अंदर कोई आपको सीमा आपको बांधनी नहीं है। और शत्रुता और दुर्भावना से मुक्त, तो आपका जो मन में कोई शत्रुता और दुर्भावना नहीं रहनी चाहिए किसी के बारे में भी, और उसको मुक्त करना चाहिए। इस तरह आपको प्रशिक्षित होना चाहिए, इस तरह से आपको ट्रेनिंग करते रहना चाहिए। तो ये जो एडवाइस है वो सारे लोगों के लिए है जो आपका जो मन जो है उसको कंट्रोल में करना चाहते हैं, आपका जो दिन में किस तरह से जीना चाहते हैं। फिर आगे जाके जो है Buddha जो है आपको एक एग्जाम्पल देते हैं, जो एग्जाम्पल आपको हर समय याद रखना है, वो एग्जाम्पल आपके दिल में आपको याद रखना है। तो अगर आपका दिल में वो एग्जाम्पल याद रहेगा तो फिर आपको जो है हर समय फ़ायदा होगा। वो एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं। भले ही निचले स्तर के डाकू आपके अंग अंग को काट दे, फिर भी जिस किसी के मन में इस बारे में कोई घृणास्पद विचार हो तो वह मेरा निर्देश का पालन नहीं कर रहा है। तो उन्होंने कहा कि अगर समझो कोई डाकू आपका आरी से, दो हाथ के आरी से अगर आपके हाथ भी काट रहा है तो भी आपके मन के अंदर घृणा आ गई तो आप उनका इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं कर रहे हैं। उनका इंस्ट्रक्शन क्या है कि आपका मन के अंदर घृणा नहीं रहनी चाहिए और आप प्रभावित नहीं रहने चाहिए जो भी सामने वाला कर रहा है। यदि ऐसा होता है तो आपको इस तरह अपने आप को प्रशिक्षित करना चाहिए। हमारा मन अप्रभावित रहेगा, हम कोई भी बुरी शब्द नहीं बोलेंगे, हम करुणा से भरे रहेंगे। प्रेम या मेत्ता के हृदय और घृणा के बिना हम उस व्यक्ति के प्रति मेत्ता फैलाने का ध्यान करेंगे। मीन्स आपको जो काट रहा है, आपको जो मार रहा है, वो डाकू जो है आपके हाथ काट रहा है, तो उसको भी आप मेत्ता भेजेंगे। तो उस तरह से वो आपको चिन्ह जो है या जो ये उपमा है उसको याद रखना है। और उनके आधार के रूप में हम दुनिया में हर किसी के लिए मेत्ता से भरे दिल को फैलाने का ध्यान करेंगे। विशाल असीमित शत्रुता और दुर्भावना से मुक्त, इस तरह आपको प्रशिक्षित होना चाहिए। तो इतना आपको बोल रहा है कि Buddha बोल रहे हैं कि अगर कोई आपको काट रहा है तो भी आपको उसके साथ में मेत्ता करनी है और सारे विश्व को मेत्ता भेजनी है। यदि आप बार बार इस सलाह पर विचार करते हैं, तो क्या बोलते हैं कि अगर आप बार बार इस सलाह पर विचार करते हैं, आरी की उपमा, क्या आपको कोई आलोचन दिखाई देता है, चाहे वह बड़ी हो या छोटी, जिसे आप सहन नहीं कर सकते? तो Buddha कहते हैं अगर आप ये इसके बारे में बार बार सोचते हैं, आप समझते हैं, तो ऐसा कोई भी चीज़ है जो आप सोच सकते हैं कि आपको कोई बोले और उससे आपको छोटा हो या बड़ा हो, आपका मन जो है ये रहना चाहिए, मीन्स आपका आपको सहन कर सके, ऐसा कोई हो सकता है? अगर आप को Buddha सलाह देते हैं कि अगर कोई आपका काट भी रहा है हाथ तो भी आप उससे घृणा ना करें, तो कोई भी बुरा शब्द से आपको आहत नहीं होना चाहिए। आपको ये बार बार आपका मन इस तरह से प्रशिक्षित करना चाहिए, नहीं बनते ऐसा कहते हैं। तो भिक्षुओं, आपको इस सलाह पर बार बार विचार करना चाहिए। आरी की उपमा यह आपके चिरकाल के कल्याण और सुख के लिए होगा। सो Buddha कहते हैं आपके चिरकाल के सुख के लिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा। आप बार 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 आपको सोचना है, अगर कोई भी ऐसी चीज़ है तो आप उससे कंपेयर करना है। इसको एक उपमा को एक इमेज की तरह याद रखना है। जैसे हमने बताया था कल एट फोल्ड पाथ के अंदर, एट फोल्ड पाथ में क्या है कि सेकंड नोबल ट्रूथ क्या है कि इमेजिंग, हार्मोनियस इमेजिंग, छवि। तो ये जो सम्यक छवि है, ऐसा छवि आपको ये याद रखनी है कि जब अगर कोई काट रहा है तो भी Buddha कहते हैं कि आपको तो कोई भी शब्द है या कोई भी कार्य सामने वाला कर रहा है तो उसको आप सह सकते हैं या नहीं सह सकते हैं, आप ज़रूर सह पाएंगे अगर ये चीज़ आपका पूरी तरह से क्लियर रहे। ऐसा Buddha ने कहा। Buddha ने जो कहा उससे संतुष्ट भिक्षु प्रसन्न थे। तो भिक्षु लोग, भिक्षु जो थे उनके स्टूडेंट्स, वो लोग प्रसन्न हुए उनके प्रवचन सुन के। और आपको हम कहते हैं कि किस तरह से आपको ये लेके जाना है आपका दिनचर्या में। दिनचर्या के अंदर आपको लेके जाना है तो आपको सिर्फ आप स्माइल भी करेंगे तो भी हमने बताया है कल के इसके अंदर कि आप अगर अपना स्माइल भी करेंगे तो 8 फोल्ड पाथ आप फॉलो करते हैं। तो आपको सिर्फ स्माइल आप रख के कोई भी कार्य कर सकते हैं। जैसे आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आपका मन क्या इधर उधर जाते रहता है, क्या देखते हैं उसके बारे में सोचते हैं, ये सोचते हैं, वो सोचते हैं, उसके मीन्स उसको छोड़ के आप अपना ध्यान अपने स्माइल पे रख सकते हैं। अगर आपका मन भटकता है तो आप वापस लेके आ सकते हैं। फालतू का जो चीज़ें हम सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। एंड ऑफ the आपको आप देखेंगे अंत में क्या होगा कि आपका जो जीवन है उससे कोई अच्छा नहीं हो रहा है। आपका जीवन का जो आपको सुधारना है तो आपका जो ये जो आपका Buddha का जो सिमिली दिया है, सिमिली ऑफ the saw, वो रखना है अपने हाथ में। तो ये क्या होता है कि हर एक आदमी का एक तरीका होता है बात करने का। अगर आप जाते हैं तो बस में कंडक्टर एक हिसाब से बात करता है, अगर आप यहाँ पे दुकान में जाते हैं तो वहाँ पे जो रहेगा वो अलग तरीके से बात करेगा। हर एक आदमी अपने हिसाब से बात करता है, मगर हम क्या करते हैं, हर एक से ये कर लेते हैं। हमको हर एक चीज़ जो है हमको चुभती है। क्यों चुभती है? क्योंकि हम उसे प्रभावित होते हैं। तो Buddha कहते हैं कि पहला चीज़ है कि आपको प्रभावित नहीं होना है, उससे अप्रभावित रहना है। और दूसरा आपको उनको मेत्ता भेजना है।
और आपको उस तरह से आपको कार्य करना है। अगर Meditation आप जाके आपको करना है तो सुबह के टाइम पे आप करेंगे Meditation तो सबसे अच्छा रहता है, क्योंकि सुबह का टाइम आप एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे आप समझो 8 बजे ऑफिस जाते हैं, उसके लिए आप उठते हैं समझो 6 बजे, तो 6 बजे आप उठते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, 5 बजे उठ सकते हैं। 5 से 6 एक घंटा आप Meditation किया और फिर आपका दिन का चर्या को आपको बदलने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। मगर आप बोलेंगे कि मैं शाम को करता हूँ, तो शाम को टाइम पे कुछ ना कुछ अलग चीज़ आ सकती है। कोई घर पे आ सकता है, किसी की शादी हो सकती है कि उसके अंदर जाना है, या किसी को मदद करने जाना है, तो शाम को जो है कुछ ना कुछ चीज़ें आ सकती हैं। तो रेगुलर अगर करना है तो सुबह जल्दी उठ के। और हमारे बंते विमल रमसी क्या कहते हैं कि अगर समझो आपने 1 घंटा जल्दी उठे और 1 घंटा Meditation किया तो आपका नींद का भी आपको जो ये कमी है वो नहीं आपको सताएगी, क्योंकि Meditation में भी आपका मन जो है शांत रहता है और वो नींद की कमी को भी आपको निकाल देता है। और आपका जो पूरा दिन के अंदर चर्या के अंदर आपको जो आपको ये करना है, 6 आवर करना है या आपको सही प्रयास करते रहना है, उसके लिए भी आपको रिमाइंडर रहता है। और अगर आपने दिन के अंदर आपको स्माइलिंग का Meditation रखा तो आप जब बैठेंगे तो आपका और अच्छी तरह से फिर से Meditation होगा और इस तरह से आपका प्रोग्रेस होते रहेगा। जैसे Buddha ने कहा है कि आप रोज़ रोज़ करेंगे तो उसका आपको प्रोग्रेस मिलेगा। आपको 6 महीने के बाद पता चलेगा अरे मेरा मन इस तरह से कार्य करता है, पहले तो मैं इस तरह से बात करता था, इस तरह से मैं व्यवहार करता था, मगर अभी क्या हो गया, मेरा व्यवहार बदल गया है, मेरा जो जिस तरह से दृष्टिकोण है दुनिया के लिए वो बदल गया है और दुनिया का भी दृष्टिकोण अपने लिए बदल जाता है। कभी आपको कुछ लोग क्रोधी के हिसाब से देखते हैं, फिर आपका देखते हैं कि क्रोध नहीं हो रहा है, तो उनका भी दृष्टिकोण बदलता है वो, मगर सारे धीरे धीरे समय के हिसाब से होता है। तो अगर आपने रोज़ अपना ये कार्य करते रहें तो आपको इसका प्रोग्रेस मिलेगा। दूसरा एक जो टिप हमारे बंते जी देते हैं कि अगर समझो आपको बहुत समय नहीं है सुबह, और सुबह बहुत ही आपको नींद आती है, अगर आप उठते हैं बैठते हैं तो फिर आपको बहुत नींद आती है, तो फिर क्या करना है कि आप है ना अपना पूरा दिनचर्या का काम जो है ना वो एक आधा घंटा पहले करना है या 1 घंटा पहले ख़त्म करना है। और जैसे आपको ऑफिस जाना है समझो 8 बजे, तो 7 बजे तैयार हो जाना है और पूरा कपड़ा पहन के फिर आपको बैठना है Meditation के अंदर, और आपका अलार्म लगा देना है। समझो आपका 8 बजे का, 8 बजे अलार्म हुआ, आप उठ के फिर डायरेक्टली आपका समय पे निकल सकते हैं। तो अगर आपको बहुत निंद्रा आती है या ऐसा आपको प्रॉब्लम है, उठने के बाद आप डायरेक्टली बैठ नहीं सकते हैं Meditation में, तो उस तरह भी आप कर सकते हैं। तो आपको दिनचर्या के अंदर आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो कभी भी आपका मन है वो मन अगर अतीत में जाता है तो उसके अभी वर्तमान में लेके आना है, अगर वो भविष्य में जाता है तो उसको वर्तमान में लेके आना है और मन को वर्तमान में रखना है। वर्तमान में किसी से बात करेंगे तो उससे क्या करना है, उससे मेत्ता भेजना है। अगर वो अच्छा बात कर रहा है या हमसे कटु बात कर रहा है, वो दोनों परिस्थिति में आप उससे अच्छी तरह से आप उनसे बात करेंगे और उसको प्रभावित नहीं होंगे उससे, और उनको मेत्ता भेजेंगे और सारे जो भी है आजू बाजू वो मेत्ता भेजेंगे। उस तरह से आपको जीवन यापन करना है। तो ये Buddha का एडवाइस था। अभी यहाँ पे हम समाप्त करते हैं, फिर हम अगर क्वेश्चन आंसर रहेगा तो हम लेंगे। साधु साधु।